Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आज का हमारा क्लास है क्लास 11 का physics में हम पढ़ रहे हैं अणुगति सिद्धांत, काइनेटिक थ्योरी। देखिए, काइनेटिक थ्योरी का जो चैप्टर है बहुत छोटा सा चैप्टर है। इसमें हम गैस के पार्टिकल्स की प्रॉपर्टीज की स्टडी करेंगे। बहुत छोटा सा टॉपिक है, एक दो कंटेंट्स है और वही इंपॉर्टेंट है बस। बेसिकली इस चैप्टर में दो ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत कुछ तो केमिस्ट्री के पोर्शन को बिलोंग करता है, वो आप केमिस्ट्री में पढ़े हुए होते हो। तो अणुगति सिद्धांत एक छोटा सा टॉपिक है जिसमें अपन सबसे पहले बॉयल का नियम, चार्ल्स का नियम, एवोगैड्रो का नियम, ये सब रूल्स पढ़ते हैं। इसके बाद हम इसमें पढ़ते हैं गैसों के अणुगति सिद्धांत की अभिगृहितियां, मतलब उसके प्रॉपर्टीज, जिसको मैक्सवेल और क्लासियस ने दिया। और उसके बाद तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें है, वो है गैस के प्रेशर के लिए फार्मूला और स्वतंत्रता की कोटि। बस इतने ही आपका सिलेबस में होता है। तो बस दो वॉल्यूम में हम इसका सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे। बहुत छोटा सा टॉपिक है। ओके, चलिए तो हम क्लास स्टार्ट करें और सबसे पहले हम पढ़ें काइनेटिक थ्योरी में। काइनेटिक थ्योरी सबसे पहले हम तो ये देखें कि गैस एक्चुअल में पदार्थ की आज के डेट में पांच अवस्थाएं होती हैं। मैंने पहले के भी क्लास में डिस्कस किया आप लोगों से कि पदार्थ की पांच अवस्थाएं होती हैं। इन पांच अवस्थाओं में सबसे पहले ठोस, फिर द्रव, गैस, प्लाज्मा और बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट, मतलब बोस आइंस्टाइन संघनन। तो ये पचास पा, पांच अवस्थाएं होती हैं पदार्थ की। और पदार्थ की अवस्थाओं के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है, जो चीज जिम्मेदार है, वह है अंतर आणविक अंतराल। अंतर आणविक अंतराल, इंटरमॉलिक्यूलर सेपरेशन, मतलब दो पार्टिकल के बीच में जो डिस्टेंस होता है, सपोज यह एक पार्टिकल है और यह एक दूसरा पार्टिकल है, तो इनके बीच का जो डिस्टेंस होता है, जिसको हम are not से रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब इनके बीच का जो डिस्टेंस है, जो स्टेब, स्टेबल होने के कंडीशन में स्थायी अवस्था में दो अणुओं के बीच की जो दूरी निश्चित हो जाती है, उसे हम अंतर आणविक अंतराल या अंतर आणविक सेपरेशन, अंतर आणविक इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस कहते हैं। यह ठोस में सबसे कम होता है, माने अंतर आणविक अंतराल का मान सबसे कम हो तो ठोस है, फिर उनके बीच की दूरी कुछ बढ़ जाती है तो द्रव के रूप में पाया जाता है, और उनकी दूरी उससे भी अधिक हो तो गैस के रूप में पाया जाता है। और प्लाज्मा और बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट तो कुछ अलग मैटर है, उस पर मैं डिस्कस अभी नहीं कर रहा हूँ। तो वास्तव में गैस के लिए, गैस की अवस्था के लिए जो जिम्मेदार है वह है अंतर आणविक अंतराल, इंटरमॉलिक्यूलर सेपरेशन, और ये जो होता है वही गैस के स्थिति को रिप्रेजेंट करता है। अब यहाँ पर हमको पढ़ना है कि गैस जो होते हैं वो कुछ विशेष नियमों का पालन करते हैं, जिसके लिए अलग-अलग वैज्ञानिकों ने रूल बनाया। तो छोटे-छोटे रूल्स हैं जिसको एक-एक लाइन में, और ये सब आप CHEMISTRY में पढ़े हुए हो, ये सब आप CHEMISTRY में पढ़े हुए हो। ये मैं एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको दे दूं अपने स्पेशल क्लास के बारे में, ये बताना भूल गया मैं स्टार्टिंग में कि अनअकैडमी में मेरा स्पेशल क्लास होता है जो मैं 1 पी एम पर देता हूँ। यह special class completely free class होता है। इस क्लास में आकर आप इस क्लास में इनरोल करिए और इस क्लास में आप नीट का कंप्लीट प्रिपरेशन आप कर सकते हैं, जहां को आप, मैं आपको physics पढ़ाता हूं और ये फ्री क्लास होता है। इस क्लास को ज्वाइन करने के लिए आपको कोई फी पेड नहीं करना होता। इस क्लास को ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना होगा, आप सबसे पहले अनअकैडमी का ऐप डाउनलोड कर लीजिए अपने मोबाइल पर, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और उसके बाद आप उस साइट पर जाकर एप्लीकेशन ओपन करके आप हमारा प्रोफाइल ओपन करिए मेरे नाम से, JP sir, Jeetendra Pandey sir, आप उसमें सर्च करिए तो वहाँ पर आपको मेरे प्रोफाइल पर मिलेगा, मेरे पूरे क्लास का शेड्यूल मिलेगा। वहाँ आप मुझे फॉलो करिए तो आपको पूरा क्लास हमेशा नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। दूसरा इंपॉर्टेंट रूट है कि हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है, जो हमने अपने हर वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर दिया हुआ है, लिंक दिया हुआ है उसका, उस टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर लो तो मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप पर इस क्लास का लिंक देता हूँ, उस लिंक के थ्रू आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। तो ये क्लास आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस क्लास को यदि आप ज्वाइन करो तो आपको नीट का कॉम्पिटिटिव एग्जाम, आईआईटी और एनडीए लेवल का भी प्रिपरेशन आपको अच्छे से हो जाएगा। इस क्लास को ज्वाइन करने के लिए आप जेपी सर लाइव, ये आप मेरा रेफरल कोड यूज़ कर सकते हो, ओके। और यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तब भी ये कोड यूज़ करने पर आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। चलिए तो आगे मैं बताऊं आपको। सबसे पहले हम पढ़ते हैं इस चैप्टर का जो पहला रूल है वो सबसे पढ़ते हैं अपन बॉयल का नियम। पहला नियम है बॉयल का नियम।
बॉयल साइंटिस्ट का नाम है, इन्होंने जो रूल दिया उसको बॉयल का नियम कहते हैं। और एक एक लाइन में बस इसको मैं आपको समझा रहा हूं, बहुत ज्यादा आपको डिटेल डिस्कस करने का इस पर जरूरत नहीं है। जो जरूरी है जिस चीज को आपको जानना है एक एक लाइन का रूल ही है ये, बाकी कथन वगैरह आप हमारे नोट्स से या बुक के हेल्प से लिख लेंगे। बॉयल ने बताया कि स्थिर ताप पर किसी गैस के निश्चित मात्रा का जो आयतन होता है, दाब जो होता है, वह आयतन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। कब? जब क्या हो, नियत ताप हो, नियत ताप पर। तो नियत ताप पर किसी गैस का दाब उसके आयतन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इस प्रकार से इसको यदि हम सिंप्लीफाई करें तो इसको हम लिख सकते हैं P equal to K upon V, जहां पर V क्या है, कांस्टेंट है, दैट इंप्लाइज इसको हम लिख सकते हैं P V equal to K। और इस बेस पर यदि हम इसके लिए कंपेरेटिव फार्मूला फाइंड करें न्यूमेरिकल्स वगैरह बनाने के लिए, तो P one V one equal to लिख सकते हैं अपन पी टू वी टू। ये चैप्टर में कुछ रखा नहीं, बस ऐसी है। एक दाब का जो समीकरण है वही थोड़ा सा डिफिकल्ट है और उसको अपने को डिराइव करना है, बाकी सब ऐसी है। तो P one V one equal to P two V two होता है। और चूंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ होता है तो संबंध होता है, तो इसके बीच में यदि हम ग्राफ ड्रा करें तो हम इस तरह से इसका ग्राफ ड्रा कर सकते हैं। देखो ये ग्राफ ड्रा करें और इसके एक्स एक्सिस में हम ले लेते हैं यदि वॉल्यूम को, इस एक्सिस में हमने एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, और एक्स एक्सिस में हम वॉल्यूम को ले लें। सपोज इधर हमने वॉल्यूम को लिया और इस एक्सिस में हमने प्रेशर को लिया, तो कांस्टेंट टेम्परेचर पर इस तरह का ग्राफ मिलता है। ग्राफ भी आप ध्यान रखना, ग्राफ को इसलिए क्योंकि कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ग्राफ का जरूरत पड़ता है। P one P two V one V two, और यहाँ पर टी क्या है, नियत है, टेम्परेचर कांस्टेंट होता है। ये बॉयल के नियम का ग्राफ है। कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में या न्यूमेरिकल्स वगैरह बनाने में इस ग्राफ का आपको जरूरत पड़ सकता है। ओके, तो ये कहलाता है बॉयल का नियम। यहाँ पर आप कथन लिख लोगे, नियत ताप पर किसी गैस के निश्चित मात्रा का दाब उसके आयतन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। बस क्लियर यहां तक। नेक्स्ट है, नेक्स्ट रूल है चार्ल्स का नियम। चार्ल्स का नियम, चार्ल्स लॉ। तो चार्ल्स ने क्या बताया, चार्ल्स ने बताया कि यदि हम दाब को नियत रखें, ठीक है, जैसे बॉयल ने ताप को नियत बताया, इन्होंने बताया कि नियत दाब पर आयतन परम ताप के समानुपाती होता है। नियत दाब पर, इस पर इसका जो आयतन है वह ताप के, ये परम ताप है, एब्सोल्यूट टेम्परेचर, इसके समानुपाती होता है। ये कहलाता है चार्ल्स का नियम। यदि इसको आगे हम सॉल्व करें तो सीधा कंपैरेटिव फार्मूला आपको बता देता हूं। इसकी सहायता से हम क्या लिख सकते हैं, पी को टी के सापेक्ष समानुपाती है तो V one upon T, therefore V one upon T one equal to V two upon T two equal to and so on, इस प्रकार से लिखा जा सकता है। तो दोनों के बीच में समानुपातिक संबंध होता है, क्लियर। और यहाँ पर यदि हम ग्राफ खींचें तो पूरे ग्राफ क्या होंगे, इस तरह से होंगे। ये सपोज वॉल्यूम है और ये सपोज टेम्परेचर है। तो समानुपातिक जो ग्राफ होता है, समानुपातिक ग्राफ हमेशा स्ट्रेट लाइन होता है, क्योंकि समानुपातिक ग्राफ में रेखाएं इस प्रकार से समानांतर होती हैं। ये और ऐसा प्रेशर है P1, P2, P3 जो कि नियत है। ग्राफ आपको जानना इसलिए जरूरी है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, नीट वगैरह के एग्जाम में कई बार ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको ध्यान में रखना है कि चार्ल्स के नियम, बॉयल के नियम का किस प्रकार से ग्राफ बनता है, चार्ल्स के नियम का किस प्रकार से ग्राफ बनता है, जब यह समानुपातिक संबंध हो तो कैसा ग्राफ बनता है, व्युत्क्रमानुपातिक संबंध में कैसा ग्राफ बनता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो क्या है चार्ल्स का नियम, क्या है, नियत दाब पर किसी गैस के निश्चित मात्रा का आयतन उसके परम ताप के समानुपाती होता है। तो ये बस आपको सांकेतिक रूप से मैं मैथमेटिकल फॉर्म में बता रहा हूं, बाकी का आप उसको लिख लोगे। चलिए नेक्स्ट हम पढ़ते हैं। देखो, एक ने ताप को नियत किया, दूसरे ने दाब को नियत किया, अब तीसरा वैज्ञानिक निश्चित रूप से किसको नियत करेगा, तीसरा करेगा आयतन को। तो ये वैज्ञानिक है गे-लुसाक, गे-लुसाक का नियम। गे-लुसाक का नियम क्या है, गे-लुसाक नाम के साइंटिस्ट ने क्या बताया कि यदि आयतन नियत हो, ठीक है, अब भी नियत है, अभी तक दोनों वैज्ञानिकों ने ताप और दाब को नियत किया, तो इन्होंने बताया कि नियत आयतन पर दाब जो होता है वह परम ताप के समानुपाती होता है। तो नियत ताप पर किसी गैस की निश्चित मात्रा का दाब उसके परम ताप के समानुपाती होता है। देयरफॉर इस संबंध को हम लिख सकते हैं P one upon T one equal to P two upon T two equal to and so on. ये जो मैं लास्ट में रिलेशन लिख रहा हूँ ये तुलनात्मक फार्मूला है, ये न्यूमेरिकल बनाने का काम आता है। और ग्राफ तो उसी तरह होगा, ग्राफ नेचुरली उसी तरह से होगा। आप यहाँ पर प्रेशर को रिप्रेजेंट कर दो और इस एक्सिस में टेम्परेचर को रिप्रेजेंट कर दो, तो पूरा का पूरा ग्राफ क्या होगा, इस तरह से स्ट्रेट लाइन होगा, ये सीधी रेखा में होगा, जो कि किसको, वॉल्यूम को रिप्रेजेंट करेगा।
V one, V two, V तरह से ये रिप्रेजेंट करेगा। ये कहलाता है गे लुसाक का नियम, गे लुसाक का नियम। तो एक एक लाइन में ये सब आपका CHEMISTRY में पढ़ा हुआ है, और यदि आपने CHEMISTRY में उसको तैयार किया हुआ है तो अगेन आपको PHYSICS में जरूरत नहीं है, आपको CHEMISTRY के प्रिपरेशन के बेस पर ही इसको बना सकते हैं, कोई जरूरत नहीं है इसको फिर अलग तरीके से, जो आपका प्रिपरेशन हो चुका है वही है, ठीक है। इसके बाद एक महत्वपूर्ण नियम है, चौथा नियम, और वो चौथा नियम बहुत महत्वपूर्ण है। देखो वो इन तीनों से हट के है और इसको हम कहते हैं डाल्टन का आंशिक दाब का नियम। डाल्टन का आंशिक दाब का नियम, डाल्टन का आंशिक दाब का नियम क्या कहलाता है कि जैसे किसी कंटेनर में बहुत से गैसों का मिश्रण है, सपोज हमने ये एक कोई कंटेनर लिया और यहाँ पर बहुत से डिफरेंट डिफरेंट टाइप के गैस का मिश्रण है, यदि हमने उसका मिक्सचर बनाया, ठीक है, किसका, आदर्श गैस का, वो भी आइडियल गैस है, आइडियल गैस का मिक्सचर हमने इसमें कंटेनर में भर दिया, तो सबका दाब अलग अलग है। मान लो किसी का दाब P1 है, किसी का P2 है, किसी का P3 है। तो डाल्टन का कहना है कि इसका जो परिणामी दाब होगा, मतलब इस मिश्रण का जो दाब होगा, जब किसी पात्र में दो या दो से अधिक आदर्श गैस को भरा जाए और सबका दाब अलग अलग हो, तो उन सब का जो परिणामी दाब होगा, मतलब कुल दाब होगा, वह सभी के दाब के योगफल के बराबर होगा। मतलब इसका जो आंशिक दाब होगा P, वो P1 plus P2 plus P3 plus and so on, इस प्रकार से होगा, और यह कहलाता है डाल्टन का आंशिक दाब का नियम। यह कहलाता है डाल्टन का आंशिक दाब का नियम। तो ये जितने पॉइंट्स मैंने अभी आपको बताया, ये सब क्या है, अलग-अलग वैज्ञानिकों के रूल हैं, ठीक है, अलग-अलग वैज्ञानिकों के रूल हैं। इसको एक एक लाइन में आपको याद रखना है। चलिए इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। ये अब टॉपिक जिस पर मैं जा रहा हूँ बहुत महत्वपूर्ण है, इसका एग्जाम में आने का बहुत ज्यादा चांस रहता है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, वर्ग माध्य मूल मान, वर्ग माध्य मूल मान, वर्ग माध्य मूल मान, root mean square value, root mean square रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, वर्ग माध्य मूल मान। ये वर्ग माध्य मूल मान क्या कहलाता है? देखो नाम से स्पष्ट है, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं एक्चुअल में सी बार या C R M S. R M S मतलब रूट मीन स्क्वायर या सी बार से प्रदर्शित करते हैं। और जैसा ही इसका नाम है रूट, तो हमने लिख लिया रूट। ये होता क्या है एक्चुअल में गैस के जो अणु हैं, तो गैस के अणुओं का सबका वेग अलग अलग है। मान लो गैस के अणुओं का वेग C one, C two, C three and so on है, और ऐसे एन पार्टिकल्स हैं, एन गैस के अणु हैं, तो उनका जो वर्ग माध्य मूल मान होगा वो पहले रूट लगाएंगे, फिर सभी गैस के अणुओं के वर्गों का योग C one square plus C two square plus C three square plus and so on C N square ये होगा, और अपान अणुओं की संख्या का उसमें भाग देते हैं। इस प्रकार से वर्ग माध्य मूल मान क्या कहलाता है? वर्ग माध्य मूल मान का मतलब होता है गैस के अणुओं के वर्ग के माध्य का मूल, मतलब रूट, ये कहलाता है। इस फार्मूला का आप ध्यान रखोगे। या सी बार स्क्वायर यदि अपने को करना है तो सी वन स्क्वायर, अरे C one square plus C two square plus C three square plus and so on upon क्या होता है एन, ये होता है सी आर एम एस का वैल्यू। तो C bar square equal to C one square plus C two square plus C three square होता है। ये कहलाता है वर्ग माध्य मूल मान, root mean square value, root mean square value. Clear? इसको आपको याद रखना है। आगे हम जब नेक्स्ट क्लास में हम गैस के दाब का डेरिवेशन करेंगे तो हाँ हमको इसका जरूरत पड़ेगा। अब इस चैप्टर का जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वह है गैस का अणुगति सिद्धांत। गैस का अणुगति सिद्धांत, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस, मतलब मेन पॉइंट यही इस चैप्टर को जो अब आप पढ़ने जा रहे हो, kinetic theory of gas. Kinetic theory of gas या गैस का अणुगति सिद्धांत, ये क्या होता है? ये दो वैज्ञानिकों ने गैस के अणुओं के पूरी प्रकृति का, पूरे नेचर का स्टडी किया, मैक्सवेल और क्लासियस ने। मैक्सवेल और क्लासियस ने। मैक्सवेल और क्लासियस नाम के साइंटिस्ट ने क्या किया, पूरा इसका स्टडी किया।
कि गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं इनकी क्या क्या नेचर होता है, इनकी क्या क्या प्रकृति होती है, इस प्रकृति का उन्होंने क्या किया, कंप्लीट स्टडी किया और बताया कि गैस के जो अणु होते हैं उनका इस तरह से बिहेवियर होता है, इस प्रकार से नेचर होता है, ठीक है। तो इनके प्रॉपर्टीज को अपने को इसकी अभिगृहितियां करके याद करके रखना पड़ता है। मैं आपको शार्ट में एक एक लाइन में आपको बताते जा रहा हूं और उसको आपको समझना है। वैसे ही इसका नोट्स आप बना लेंगे प्रॉपर बुक्स वगैरह से, या हमारे नोट्स जब हम प्रोवाइड कराएंगे तो एक एक पॉइंट पर मैं शार्ट में डिस्कस करते जा रहा हूं और ये पॉइंट सब आपको याद रहना चाहिए। मैं आपको स्टार्टिंग में बताया ना, चैप्टर बहुत आसान है, थियोरेटिकल चैप्टर है, कुछ बहुत डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट नहीं है। एक फार्मूला आपको डिराइव करना है जो करीब 15-20 स्टेप का है, तो एक ही क्लास में सब नहीं कराऊंगा, नेक्स्ट क्लास में मैं उसको कराऊंगा। दो पार्ट में आपको ये पूरा चैप्टर तैयार हो जाएगा, बाकी इसमें कुछ है नहीं। तो सबसे पहले हम इसके पॉइंट्स पर डिस्कस करें तो पहला पॉइंट इसका क्या कहता है कि गैस क्या होता है, छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है। गैस छोटे छोटे, थोड़ा सा लिख देता हूं मैं, कणों से मिलकर बना होता है। साठ में लिख रहा हूं मैं, मिलकर बना होता है। पहला पॉइंट कहता है कि गैस छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है, छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं। दूसरा, गैस के अणु, गैस के जो अणु हैं वो गोलाकार होते हैं। मतलब यहां दोनों वैज्ञानिकों ने बताया कि इस गैस के जो अणु हैं उनका साइज क्या होगा या उनका डिजाइन शेप कैसा होता है, तो गोलाकार होता है, ठीक है। इसके बाद हमको देखना है कि जब ये टकराते हैं, ठीक है, तो एक्चुअल में होता क्या है कि गैस के जो अणु हैं इस तरह से गति करते हैं। यहाँ पर ध्यान से देखना, गैस के अणु ऐसा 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 इस तरह से, ये यहाँ टकराया, फिर दूसरे अणु से टकराया, दूसरे अणु से टकराया, इस तरह से। तो गैस के अणु इस प्रकार से जिग जैग पाथ में गति करते हैं। एक्चुअल में इसको ब्राउनियन मोशन कहते हैं। तो ये गति करते हैं, ब्राउन नामक साइंटिस्ट ने बताया था, तो ब्राउनियन मोशन बोलते हैं। जिग जैग पाथ, टेढ़ी मेढ़ी रेखा में गति करते हैं। और जहां जहां पर ये क्या कर रहे हैं, अपने गति की दिशा को बदल रहे हैं, मतलब जैसे ये यहां से गया और यहां पर अपनी गति की दिशा को बदल दिया, that means वहां पर गैस क्या है, दूसरे अणु से टकराता है। तो यहां पर जो टक्कर होता है, यहां पर जो टक्कर होता है वो प्रत्यास्थ होता है। पहले तो मैं ये पॉइंट लिख दूं, तो गैस सभी संभव दिशाओं में मुक्त गति करते हैं, या सीधा टक्कर को लिख देता हूं मैं, गैस के अणुओं का टक्कर, गैस के अणुओं का संघट, टक्कर को हम physics की भाषा में संघट कहते हैं, आप पढ़ चुके हैं संघट, ये प्रत्यास्थ होता है। गैस के अणुओं का संघट प्रत्यास्थ होता है।
मतलब इलास्टिक कोलिजन होता है। आपको मालूम है कि इलास्टिक कोलिजन आपने वर्क एनर्जी इन पावर में पढ़ा है। प्रत्यास्थ टक्कर का मतलब होता है कि टकराने के बाद तथा टकराने के पूर्व गैस के अणुओं का संवेग और उसकी गतिज ऊर्जा दोनों क्या होती है, संरक्षित होती है, अनियत होती है। ऐसे टक्कर को हम प्रत्यास्थ टक्कर कहते हैं। तो यहाँ पर यह पॉइंट कहता है कि गैस के अणुओं का जो टक्कर है वो पूर्णतः क्या होता है, प्रत्यास्थ होता है। ठीक है, इसके बाद चौथा इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, टक्कर क्षणिक होता है। ये जो संघट है वह क्षणिक, क्षणिक मतलब थोड़े समय के लिए, माने टकराते हैं और फिर अलग हो जाते हैं। ऐसा नहीं कि टकराने के बाद वो चिपके हुए हैं, तुरंत टकराते हैं तुरंत अलग हो जाते हैं। ऐसे भी हमको मालूम है कि जो प्रत्यास्थ टक्कर होता है, तो प्रत्यास्थ टक्कर में क्या होता है, गैस के अणु या कोई भी पदार्थ टकराने के बाद क्या होता है, तुरंत अलग हो जाते हैं। इस प्रकार के टक्कर को हम क्या कहते हैं, संघट, प्रत्यास्थ संघट कहते हैं। तो संघट क्या होता है, क्षणिक होता है। ये इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, इसके बाद देखो नेक्स्ट पॉइंट है, गैस के अणु सभी संभव दिशाओं में, गैस के अणु सभी संभव दिशाओं में सरल रेखा में गति करते हैं। मतलब जितने पॉसिबल डायरेक्शन हैं वो सभी पॉसिबल डायरेक्शन में क्या करते हैं, वो गति करते हैं। तो ये सभी संभव दिशाओं में गति करते हैं, इनका खासियत होता है जब ये टकराते हैं तभी अपनी गति की दिशा को बदलते हैं। ठीक है, इसके बाद छठवां नंबर का पॉइंट है, दो टक्करों के, दो टक्करों के बीच की दूरी को औसत मुक्त पथ कहते हैं। औसत मुक्त पथ मतलब जब जब गैस के अणु टकराते हैं तो दो टक्करों के बीच का जो एवरेज डिस्टेंस होता है इसको औसत मुक्त पथ कहते हैं। इंग्लिश में कहते हैं mean free path, mean free path ये कहा जाता है। तो ये आपको ये छह सात पॉइंट, कुछ पॉइंट को मैंने कॉमन कर दिया, आपको याद करके रखना है। गैस छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, गैस के अणु गोलाकार होते हैं। तीसरा पॉइंट, गैस के अणुओं का जो टक्कर है, संघट है, वह प्रत्यास्थ होता है।
चौथा पॉइंट कहता है कि संघर्ष क्षणिक होता है, थोड़ी देर के लिए होता है। पांचवा पॉइंट कहता है कि गैस के अणु सभी संभव दिशाओं में गति कर सकते हैं। और छठवां पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कहता है कि दो टक्करों के बीच की जो दूरी होती है उसको हम औसत मुक्त पथ कहते हैं, मीन फ्री पाथ कहते हैं। तो ये गैस के अणुगति सिद्धांत के पॉइंट्स हैं, आपको ऐसे ही एक दो बार पढ़ते पढ़ते याद हो जाएगा, इसमें कुछ नहीं रखा हुआ है। तो ये जितना मैं पढ़ाया है पूरा इसका थ्योरेटिकल पोर्शन है, ये इसका पूरा थ्योरेटिकल पार्ट है जिसको आपको बस एक बार पढ़ना याद हो जाएगा, बहुत कुछ समझने को नहीं है, ये पॉइंट्स आपको याद कर लेना है। परीक्षा में आता है तो सीधा सीधा पूछा जाता है कि गैस के अणुगति सिद्धांत की अभिगृहीतियां लिखो। अभिगृहीतियां मतलब पास्टुलेट्स, इसको बोला जाता है गैस के अणुगति सिद्धांत की अभिगृहीतियां। नाम हिंदी में बड़ा कठिन है, बोलते हैं इसको अभिगृहीतियां, मतलब उसके रूल्स, पॉइंट, पास्टुलेट्स ये कहा जाता है। अभिगृहीतियां मतलब पास्टुलेट्स, ये इसके पास्टुलेट्स हैं, इनको आपको याद करना है। क्लियर? तो ये क्लास मैं यहीं पर कंप्लीट कर रहा हूं और इसका जो सेकंड पार्ट दूंगा, मैं तो एक ही क्लास में सब पढ़ा दूं लेकिन थोड़ा सा स्टूडेंट को बर्डन हो जाता है, मुझे मालूम है। तो इसका जो सेकंड पार्ट है उसमें हम सीधा सीधा गैस के दाब का गणना करेंगे, जो कि एक बड़ा फार्मूला डेरिवेशन है, और उसमें हमको रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी का यूज करना पड़ेगा, जो मैंने भी आपको पढ़ाया। तो आप तैयार कर लेना, तो सेकंड पार्ट आपको बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। Okay okay, thank you, thank you so much.